हाय फ्रेंड्स, आज मार्केट जैसे सेव बन रहे हैं, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब। आपने सेव और फाफड़े ज़रूर देखे होंगे। मैंने नए तरीके से बनाया है फाफड़ा। इस तरह से आप बनाएंगे बहुत ही आसानी से बन जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। या बेसन है, आप बेसन कम ज़्यादा ले सकते हैं, या अजवाइन है, या काली मिर्च है। काली मिर्च आप खड़ी या पिसी दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, जो आपके पास हो। देखिए मैंने बेसन चालना शुरू कर दिया है। बेसन छान लेना है इस तरह से छन्नी लेके, थोड़ा थोड़ा बेसन लेके छान लेना है। देखिए मैंने सारा चाल लिया इस तरह से। बेसन चालना ज़रूरी है। या अजवाइन है, इसे भी डाल देते हैं। एक चम्मच अजवाइन है। इस तरह से आप रगड़ दीजिएगा, इस तरह से खुशबू बहुत अच्छी आती है। देखिए मैंने अजवाइन डाल दिया। अब नमक है, नमक एक चम्मच मैं डाल रही हूँ, आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। या काली मिर्च है, खड़ी काली मिर्च आप पीसी भी डाल सकते हैं, खड़ी भी डाल सकते हैं, जो आपके पास हो। मैं पीसी डालूंगी, आधा चम्मच ही डालना है पिसा, खड़ी हटा देते हैं। देखिए आधा चम्मच मैंने डाला है, इसे भी मिला देना है। बहुत ही टेस्टी बनता है इस तरह से, एक बार आप ज़रूर बनाएं, बहुत ही आसान तरीका है। अब इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी डालूंगी, आप चाहें तो कलर भी डाल सकते हैं पीला वाला। और सब कायदे से मिक्स कर देना है। ये रिफाइन है, एक कलछुल मैंने रिफाइन लिया है। आप सरसों का तेल मत लीजिएगा, रिफाइन ही लीजिएगा। इसे गर्म करेंगे, एकदम गर्म होना चाहिए। चलिए गर्म कर लेते हैं। देखिए मैंने गैस पे चढ़ा दिया है, ऑयल गर्म हो रहा है। जब एकदम गर्म हो जाए तभी डालना है। गैस बंद कर देते हैं। अब इसमें डाल देते हैं रिफाइन। देखिए थोड़ा थोड़ा करके डालना है और मिलाना है इसे। अब थोड़ा ठंडा हो चुका है, हाथ से मिला लेते हैं। गर्म में हाथ से मत मिलाइएगा, जब हल्का ठंडा हो जाए तभी इस तरह से मिला लेना है। देखिए एकदम मिल चुका है। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के डो तैयार करना है। जैसे रोटी का आटा लगता है उसी तरह मुलायम डो तैयार करना है। पानी एकदम से मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा। देखिए यह तैयार है। इस तरह का एकदम मुलायम आटा होना चाहिए। आप देख सकते हैं मैंने इसे तैयार कर लिया है। अब इसे साइड में करते हैं। देखिए इस तरह का आपके पास हो मशीन तो आप सेव तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह का मशीन ना हो तो भी आप, मैं बता रही हूँ, उस तरह से छनौटे पे रख के भी सेव बना सकते हैं। मैं आपको आगे वीडियो में बना के दिखाऊंगी कैसे बनाना है। चलिए मशीन में पहले ऑयल लगा लेते हैं, क्योंकि आटा चिपके नहीं इसमें। इस तरह से ऑयल या घी जो भी हो आप लगा दीजिए अंदर।
इसमें भी लगा देते हैं ऑयल, इससे चिपकता नहीं है, आसानी से छूट जाता है। देखिए सब तरफ लगा देना है। इसमें भी लग गया। इससे आसानी से बन जाता है। अब देखिए इस तरह से बेसन का आटा लेना है, इस तरह से में डाल देना है। एकदम मुलायम ही होना चाहिए, कड़ा नहीं होना चाहिए, नहीं तो बनाने में आपको दिक्कत होगी। अब इसे भी लगा देते हैं। देखिए इस तरह से घुमा देना है, ये अपने आप बंद हो जाएगा। अब तैयार हो चुका है। साइड में मैंने ऑयल चढ़ा दिया है। गैस की फ्लेम हाई है। तेल गर्म हो जाएगा, उसके बाद गैस की फ्लेम लो कर देनी है। तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें सेव चुआते हैं। देखिए इस तरह से आप गोल गोल घुमाएंगे तो यह अपने आप ही निकलता चला जाएगा आसानी से और आपका सेव बनेगा। देखिए निकलने लगा है। गैस की फ्लेम मैंने लो कर दी है क्योंकि ऑयल गर्म हो चुका है। ऑयल को पहले गर्म करना है और फिर गैस की फ्लेम लो करके ही इस तरह से करना है। देखिए कितनी आसानी से निकलता जा रहा है। बहुत ही अच्छे सेव बनेंगे आपके, एकदम मार्केट जैसे। इस तरह से आप साइड में कर दें। जब यह ऊपर आने लगे तभी पलटना है। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम कर दी है। लो टू मीडियम पे ही इसे पकाना है। देखिए यह एक तरफ हो चुका है। इसे एक तरफ होने में दो से तीन मिनट लगते हैं, ज़्यादा नहीं लगता है। दो से तीन मिनट में ही हो जाता है। ज़्यादा आप पकाएंगे तो यह लाल हो जाएगा। एक तरफ का हो चुका है, अब पलट देते हैं। देखिए इसे मैंने पलट दिया है। इसे भी दो से तीन मिनट इस तरफ भी पका लेंगे। गैस की फ्लेम लो मैंने कर दी है। लो फ्लेम पे ही इसे पकाना है। देखिए यह हो चुका है। इसका कलर आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है। अब ऑयल निकाल देते हैं इस तरह से और किसी बर्तन में इसे अब इसे किसी प्लेट में रख देंगे। चलिए अब दूसरे तरीके से बना लेते हैं। देखिए ये डो है। डो में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। जैसे फाफड़ा बनता है उससे मिलता जुलता है, फाफड़ा जैसा ही लगता है खाने में और बनाने में बहुत आसान है। इस तरह से डो को थोड़ा सा गीला कर लेना है। अब इस तरह के देखिए साँचा ले लीजिए, मशीन में होता है इस तरह का साँचा। इस तरह का साँचा मशीन में मिलता है हर डिजाइन का। इसमें मैंने ऑयल लगा लिया है। ऑयल लगा के ही डालना है इसमें। इस तरह से देखिए मैंने डाल दिया है।
अब ये जो डो है इसे भी डाल देते हैं, आधा ही डालना है क्योंकि एक तरह से मैं और सिखाऊंगी आपको कि छनौटे से कैसे सेव बनाना है, इसलिए मैंने थोड़ा सा बचा लिया है और थोड़ा सा इसमें डाल दिया है। फाफड़ा जैसा बनेगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए ऑयल गर्म है पहले से ही, गैस की फ्लेम मैंने लो कर दी है इस समय और इस तरह से आप घुमाएंगे तो आसानी से यह बन जाता है। देखिए कितना सुंदर बन रहा है, बहुत ही आसानी से बन रहा है ये। आप भी आसानी से बना सकते हैं, एक बार आप ज़रूर बनाएं, बहुत ही आपको अच्छा लगेगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। अब इसे छोड़ देंगे एक तरफ होने के लिए। देखिए यह ऊपर आ चुका है। गैस की फ्लेम मैंने इसमें मीडियम रखी है, लो टू मीडियम पे ही पकाना है। अब एक तरफ हो चुका है, इसे पलट देंगे और लो फ्लेम पर ही इसे पकाएंगे। पाँच मिनट लो फ्लेम पर ही इसे पकाइएगा। इसे लो फ्लेम पे पकाने से यह बहुत ही टेस्टी, एकदम खुशखुश बनता है, एकदम मुलायम बनता है। देखिए सेव बन चुके हैं, आप सुन सकते हैं इसकी आवाज़। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही करारे बने हैं, एकदम मार्केट जैसे। एक बार आप ज़रूर बनाएं, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको खाने में। साइड में वाला भी हो रहा है, गैस की फ्लेम मैंने लो कर दी है, फाफड़ा वाला भी हो रहा है। आप देख सकते हैं सेव यह तैयार है। यह एक तरीका था, मैं आपको एक तरीका और बताऊंगी कि छनौटे से आप कैसे बना सकते हैं अगर आपके पास मशीन ना हो तो। लीजिए आपके सेव तैयार हैं, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही करारे। साइड में मैंने इसे छोड़ रखा था लो फ्लेम पर, देखिए यह भी हो चुका है। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। यह भी तैयार हो चुका है आपका फाफड़ा, बहुत ही आसान तरीका है ये। ऑयल गर्म है, गैस की फ्लेम लो है। मैं एक तरीका बता रही हूँ और ताकि आपके पास मशीन ना हो तो आप इस तरह से बना सकें। बहुत ही आसान तरीका है। देखिए इस तरह से छनौटे पे डो लेके इस तरह से दबाएंगे तो सेव आराम से तेल में गिरने लगेगा। देखिए इस तरह से, और आपके सेव बन जाएंगे। आपको मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इस तरह से भी आसानी से बना सकते हैं। अब इसे छोड़ देते हैं, एक तरफ होने देते हैं। डो एकदम मुलायम होना चाहिए, कड़ा डो नहीं होना चाहिए। अब इसे दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं एक तरफ होने के लिए। दो मिनट हो चुके हैं, इसे अलट पलट देते हैं। देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है। यह बहुत ही आसानी से जल्दी बन जाता है। लीजिए आपके सेव तैयार हैं बिना मशीन के, बहुत ही टेस्टी बने हैं एकदम मार्केट जैसे। लीजिए इसका भी ऑयल निकाल देते हैं, इसको साइड में करके इसका भी ऑयल निकाल लेना है। यह भी हो चुका है।
देखिए इस तरह से ऑयल निकाल दीजिए, आपका सेव तैयार है। इस तरह से प्लेट में डाल देना है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही करारे सेव आपके मार्केट वाले तैयार हैं। मैंने आपको तीन तरीका बताया है, जो आपको पसंद हो आप बना सकते हैं। देख सकते हैं फाफड़ा से कम नहीं है, बहुत ही टेस्टी लगता है, एकदम फाफड़ा जैसा स्वाद आता है और बनाने में भी बहुत आसान है। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें।